नेहा अपने स्कूल के बैग को अपने सीने से लगा कर रखती थी। अपने स्कूल बैग को कभी भी वह अलग नहीं करती थी और अपने बैग को किसी को छूने नहीं देती थी। एक दिन स्कूल में पैसे चोरी हो गए। सब के बैग की तलाशी ली जाने लगी, लेकिन नेहा अपने भाई, अपने बैग की तलाशी नहीं लेने दे रही थी। इसके ऊपर उसकी प्रिंसिपल के पास ये शिकायत गया। जब प्रिंसिपल के पास नेहा गई तो उसने अपना बैग दिया। प्रिंसिपल ने उसका बैग चेक किया। उसके बैग को देखकर प्रिंसिपल के तो आंखों से आंसू आने लगे और उसके पांव तले ज़मीन खिसक गए। आखिर उसके बैग में प्रिंसिपल ने ऐसा क्या देखा? वीडियो में पूरा बने रहिए ताकि आपको इसके स्टोरी के बारे में समझ में आए। मेरा नाम नेहा है। मैं अपने चार भाई बहनों में सबसे बड़ी हूँ। मेरे मेरे पापा बचपन में ही छोड़कर एक कार एक्सीडेंट में मारे गए थे। मम्मी भी दिल की कमज़ोर थी, उनकी भी दवाइयाँ चलती थी। वह दवाइयों के ऊपर ही अपना ज़िंदगी गुजारती थी। पापा के जाने के बाद मम्मी घर घर जाकर काम करती थी और उससे कुछ पैसे मिलते जिससे कि हम लोगों का गुजारा होता है। मुझे स्कॉलरशिप से मैं एक बहुत बड़े स्कूल में पढ़ाई करती हूँ। उस स्कूल में बहुत बड़े बड़े बाप के बच्चे पढ़ते थे, लेकिन मैं तो बहुत गरीब थी जो कि स्कॉलरशिप पे पढ़ती थी। जितने भी उस स्कूल में गरीब बच्चे पढ़ते थे, सब स्कॉलरशिप के माध्यम से ही पढ़ते थे। उस स्कूल की फ़ीस बहुत महंगी थी और स्कूल शहर का सबसे बड़ा टॉप स्कूल में से एक था और स्कूल में जो भी बच्चा पढ़ाई करके निकलता है उसको कोई ना कोई नौकरी ज़रूर लग जाती है। उस स्कूल की लड़कियां काफ़ी घमंडी और काफ़ी दुष्ट विचार की थी, क्योंकि वह सारे लोग बहुत बड़े ख़ानदान से थे, हम गरीबों का मजाक बनाते थे। एक दिन उस स्कूल की लड़की थी जिसका नाम मोनी था। मोनी काफ़ी घमंडी और काफ़ी पैसे वाली थी और पढ़ने में भी काफ़ी तेज़ थी। हर बार वही स्कूल में टॉप किया करती थी। हालांकि मैं भी पढ़ने में काफ़ी तेज़ थी, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे पैसों की कमी की वजह से अच्छा ट्यूशन नहीं मिल पाता था। जितनी भी पढ़ाई स्कूल में होती थी उसी पढ़ाई के बदौलत मैं पढ़ाई किया करती थी। मोनी काफ़ी मेरी बेइज्जती करती और अपने दोस्तों के साथ काफ़ी मेरा मजाक उड़ाया करती थी। एक दिन तो हद पार हो गई। मोनी मेरे बैग को खींचने लगी और मेरे बाल भी पकड़कर खींचने लगी और भी उसके दोस्त मिलकर मुझे काफ़ी परेशान करने लगे। मेरा दुपट्टा खींचने लगे क्योंकि मैं उनको अपना बैग नहीं दे रही थी, लेकिन मैं अपना बैग बिल्कुल उनको दे नहीं रही थी। अंजलि मैम के आने का टाइम हो गया। कुछ बच्चों ने बताया कि अरे मोनी, अंजलि मैम आ रही थी। अंजलि मैम काफ़ी स्ट्रिक्ट थी और यह वह नहीं देखती थी कि मेरे सामने गरीब परिवार का बच्चा है या फिर अमीर परिवार का, सबको एक जैसा ट्रीट करती थी। मोनी उनसे काफ़ी डरती थी। मोनी डरते डरते जाकर अपने सीट पर बैठी और मैं भी अपना हुलिया ठीक करने लगी। इतने में मैडम अंदर आ गई और मुझे देखकर बोलने लगी कि क्या नेहा, तुम रोज़ इसी वीडियो इसी तरह आती हो? क्या तुम खेत से तुरंत उठकर चली आती हो?
मुझे तो लगता है कि तुम सुबह जब सोकर उठती हो तो अपना हाथ पाँव भी नहीं धोती हो और बैग उठाकर स्कूल चली आती हो। अभी तो मुझे डांट मैंने अपना हुलिया ठीक किया और बोला, सॉरी मैडम।
तब तक पढ़ ही रही थी तब तक।
इतना सुनने के बाद सारे बच्चे काफ़ी हंस रहे थे और मोनी मेरा मजाक उड़ाते हुए बोल रही थी कि हाँ मैडम, यह गरीब लोग हैं, यह खेतों में काम करते हैं, ये भी खेतों में काम करती होगी, खाने को तो कुछ होना चाहिए ना। लेकिन मैं किसी का कोई जवाब नहीं दी। अंजलि मैडम ने बेंच पर डंडे की आवाज़ से सबको चुप करा दिया। सारे बच्चे चुप हो गए और वह पीरियड हमारे इंग्लिश का था। अंजलि मैडम इंग्लिश में अपना लेक्चर दे रही थी और पढ़ा रही थी। तभी मोनी ने आवाज़ लगाई कि अरे यह क्या हो गया, मेरे तो बैग से मेरे पैसे चोरी हो गए। अंजलि मैडम रुक गई और बोली कि मोनी क्या हुआ। तब मोनी ने बोली कि मेरे बैग से एक हज़ार का नोट गायब हो गया। मैडम ने बोला कि इतना पैसा तुम स्कूल पर क्यों हो। मोनी ने मैडम बोली कि मैडम मैं अमीर बाप की बेटी हूँ और इससे ज़्यादा से ज़्यादा मैं पैसा लेकर आती हूँ। इंटरवल में मैं अपने दोस्तों को कुछ खिलाने पिला खिलाती पिलाती हूँ। मैडम ने बोला कि क्लास का दरवाज़ा बंद कर दो, इस क्लास से कोई भी ना तो बाहर जाएगा ना तो कोई अंदर आएगा और सबका बैग चेक किया जाएगा। सबका बैग चेक किया जाने लगा, सबके सबके बैग की तलाशी ली जाने लगी। तभी मोनी की दो सहेलियाँ जो कि उसकी पक्की चमची थी, मेरे बैग को मुझसे छीनने लगी, लेकिन अपने बैग को अपने सीने से लगा कर रखी थी। मैं उन लोगों को नहीं दे रही थी। तब मोनी ने चिल्ला चिल्ला के यह बोलना शुरू किया कि मैडम मेरा पैसा नेहा ने चुराया है, क्योंकि सबकी तलाशी ली गई और नेहा ने बैग की तलाशी नहीं दे रही थी। इतने में अंजलि मैडम मेरे पास आई और मुझसे बैग लेने लगी, मांगने लगी, लेकिन मैंने उनको अपना बैग नहीं दिया। इतने में गुस्से होकर मैडम ने तीन चार थप्पड़ मेरे गालों पर जमा दिया, लेकिन फिर भी मैंने अपना बैग नहीं दिया। सारी चीज़ें देखने के हम गरीब बच्चों में से चार पांच और भी बच्चे थे जो कि जाकर प्रिंसिपल बुला लाए और वहाँ पर जाकर उनको बुलाकर लाए। जब प्रिंसिपल आई तो प्रिंसिपल ने देखा स्कूल में काफ़ी शोर हो रही थी। प्रिंसिपल ने सब कुछ सबको चुप कराया और बोला कि अंजलि, मोनी तीनों मेरे केबिन में आओ। वहाँ पर तो मोनी चिल्ला चिल्ला कर बोल रही थी कि मेरी एक हज़ार का नोट नेहा ने ही चुराया है। तब प्रिंसिपल ने पूछा कि तुम इतने दावे के साथ कैसे कह सकती हो। तब मोनी ने बोला कि सबके बाइक की तलाशी ली गई, लेकिन नेहा अपने बैग की तलाशी नहीं दे रही है। मोनी को वहाँ से क्ला क्लास में जाने को प्रिंसिपल ने बोल दिया। मोनी वहाँ से चली गई। तब नेहा को बुलाया गया। नेहा जब वहाँ पर गई तो उसके गाल पर मैडम के हाथों के निशान थे। यह देखकर प्रिंसिपल ने अंजलि मैडम के ओर मुड़ते हुए, घूरते हुए देखा। उसके बाद वह नेहा से थोड़ा प्यार से बातें करने लगी। बोली, नेहा बेटा, यह बताओ कि तुमने पैसे चुराए हैं? इतना सुनने के बाद नेहा फूट फूट के रोने लगी और बोली कि मैंने पैसे नहीं चुराए हैं। मोनी मुझे बहुत परेशान करती है, इसके दोस्त मुझे बहुत परेशान करते हैं क्योंकि मैं गरीब हूँ, मैं यहाँ स्कॉलरशिप पे पढ़ती हूँ, इसलिए यह लोग मुझे बहुत परेशान करते हैं। मैडम ने कहा कि बेटा, अगर तुम अपना बैग चेक करा देती तो मोनी तुमसे नहीं इल्ज़ाम नहीं लगाती ना, और तुमको इतनी पिटाई भी नहीं खानी पड़ती। प्रिंसिपल बहुत प्यार से नेहा को समझा रही थी और नेहा के पास जाकर बैठी और बोली कि मुझे अपना बैग दिखाओगी ना? नेहा तो सबसे पहले उन्हें अपन मना कर दी, लेकिन नेहा ने बोला कि अगर आप किसी को कुछ नहीं बताएंगे तो मैं आपको अपना बैग दिखाऊंगी। तब प्रिंसिपल ने बोला, उससे वादा किया कि मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी। तब नेहा ने अपना बैग प्रिंसिपल को दिया। प्रिंसिपल जैसे ही उसका बैग खोली और जैसे जैसे उसके बैग के अंदर अपना हाथ डाली, उनके आंखों से आंसू की धार बहने लगे और रोने लगी। ऐसा क्या था बैग में? बैग में किसी कोने में रोटी के टुकड़े पड़े थे, किसी थैले में पाव भाजी के टुकड़े पड़े थे, तो इस किसी थैले में चावल दाल थोड़े थोड़े बांध के रखे हुए थे। इस सारे चीज़ देखकर प्रिंसिपल को कुछ समझ आया और उन्होंने पूछा कि बेटा, यह सारी चीज़ तुम क्यों रखी हो? प्रिंसिपल नेहा को गले लगाकर रोने लगी और उससे सारी बातें पूछने लगी। इतना देखने के बाद अंजलि को रहा नहीं गया। अंजलि मैडम भी उसके बैग को अच्छे से आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगी और देखने के बाद आंखों से आंसू आने लगे। प्रिंसिपल ने नेहा से पूछा। नेहा ने उनको सारी आप बीती बताई कि हमें अपने भाई बहनों में मैं सबसे बड़ी हूँ और मेरे घर में राशन नहीं है और खाने को भी लाले पड़े हैं। आज पड़ोस वाले भी अब खाना देना बंद कर दिए हैं हम लोगों को। मेरे पापा का देहांत हो चुका है, हम लोगों के पास बिल्कुल भी एक रुपए नहीं है। मम्मी की दवाइयाँ भी अब धीरे धीरे ख़त्म हो चुकी हैं। हम लोग दो से तीन दिन तक भूखे रहे। तब मैं स्कूल से एक दिन घर जा रही थी तो एक मैं एक ठेले वाले को देखा, पाव भाजी को बनाता था। मैंने उसको देखा कि जितना भी प्लेट में जूठा खाना था वह एक जगह स्टोर कर रहा था। मैं धीरे से उसके पास गई और मैंने उससे पूछा कि भैया, क्या यह खाना आप मैं ले लूँ, लेकिन मैं इसके पैसा नहीं दूंगा। तब ठेले वाले ने बोला कि अरे पागल, यह तो जूठा खाना है, इसको लेकर क्या करोगी? तब मैंने बोला आपके जूठा खाना लेकिन मेरे लिए हमारे पांच ज़िंदगियों को बचा लेगा, तब और मैं पैसा नहीं दूंगा दूंगी। तब कोई वो बोला कि मैं क्या इस जूठे खाने का पैसा लूँगा? बिल्कुल नहीं।
तुम्हें चाहिए तो तुम ले जाओ, क्योंकि मैं इस खाने को शाम होते ही कुत्ते बिल्लियों को डाल देता हूँ। तब से उस ठेले वाले मुझे रोज़ जो भी उसके दुकान से बचता एक अच्छे से थैले में भर के रखता और उसको रोज़ अपने घर पे ले जाती और हम पाँच लोगों का यही ज़िंदगी का निवाला था। हम यही खाकर आज तक अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं। इतना सुनने के बाद दोनों मैडम के आँखों से आँसू आ गए और दोनों ने मुझे बहुत गले से लगाकर रोने लगी, वहाँ से चली गई। नेहा तो वहाँ से चली गई। तब दोनों मैडम ने मिलकर हमारी मदद के लिए कुछ सोचने लगी। उसके दूसरे दिन मेरी मम्मी को स्कूल में बुलाया गया और मम्मी थोड़ी पढ़ी लिखी थी तो मम्मी को काम पर लगा दिया गया और बोला गया कि आपका काम केवल इतना ही है कि रजिस्टर लेकर जाना है और सारे क्लास में अटेंडेंस लगवाएँ और जो क्लास टीचर स्कूल में नहीं आई रहेगी उसका रिपोर्ट जाकर प्रिंसिपल को दोगी और उसके बदले आपको सैलरी दी जाएगी। इससे हम लोगों की घर की स्थिति थोड़ी सी ठीक हो गई और अच्छी नेहा अच्छी डॉक्टर बन गई। उस स्कूल में एक फ़ंक्शन कराया गया जिसमें कि गरीब बच्चों को स्कूल में बुलाया गया और उसको बहुत ही उत्साहित और इनाम दिया गया। नेहा जब डॉक्टर बन के आई तो उस स्कूल में एक फ़ंक्शन कराई और फ़ंक्शन में सारे गरीब बच्चों और उस होटल वाले को भी बुलाया, क्योंकि होटल वाला अगर उसको खाना नहीं देता तो आज तक उसे पाँच ज़िंदगियाँ क्या होता ये तो ऊपर वाला नहीं जानता है। और नेहा ने उस स्कूल के लिए बहुत कुछ किया और नेहा मिसाल बन गई। और प्रिंसिपल ने भी वह अपने भाषण में यह बताया कि जो गरीब बाप की बच्चियाँ रहती है उसको अमीर बाप कितनी परेशान और तंग करती हैं। दोस्तों, जहाँ पर जीने की इच्छा और जहाँ पर कुछ पाने की इच्छा हो पर वहाँ पर मजबूरियाँ भी रुकावटें उसको रोक नहीं सकती, जैसे कि नेहा को भी किसी ने नहीं रोका। इस कहानी से आपको क्या सीखने को मिलते हैं? मिलते हैं अगले वीडियो में।